Hello students, आप सभी का आज के इस वीडियो में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे dispatch details and party details in sales voucher. मतलब Sales Voucher के अंदर dispatch details and party details क्या होता है। इससे पहले वाली वीडियो के अंदर हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि dispatch details के बारे में हमें बताइए। उनका कमेंट था कि dispatch details को भी बता दो। हमने एक स्पेसिफिक वीडियो डाली थी Sales Voucher के बारे में और Sales Voucher के बारे में हमने उसमें अच्छे से बताया था। और इस पार्ट में हम सीखने वाले हैं dispatch details के साथ साथ party details के बारे में। आखिर हम party details के बारे में भी समझेंगे और इसी के साथ में हम dispatch details को भी समझेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूं आपके साथ एनवी और स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर Tally Prime को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ से Tally Prime को ओपन कर लेता हूँ। Tally Prime को ओपन होने में थोड़ा सा वेट करें। जैसे Tally Prime यहाँ पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइसेंस विंडो हमारे सामने आ चुकी है। अब यहाँ पर हमें इसे एजुकेशन मोड में एंटर कर लेना है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन अभी तक हम जो वर्क कर रहे थे वह कोई दूसरी कंपनी में कर रहे थे और यहाँ पर अनंत पीवीटी के नाम से कंपनी खुली हुई है। तो हमने पहले जो कंपनी बना रखी थी अनंत पीवीटी LTD के नाम से, हम उसी कंपनी को यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। तो उसे ओपन करने के लिए हम ऑल्टर F3 button दबाते हैं। उसके बाद में यहाँ पर सिलेक्ट कंपनी वाली विंडो हमारे सामने आ जाती है। तो यहाँ पर हमें अनंत पीवीटी LTD के नाम से हमने जो कंपनी बना रखी थी उसी कंपनी को हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यह कंपनी ओपन हो चुकी है। उसके बाद में हमें यहाँ पर क्या करना है, वाउचर्स में आ जाना है। वाउचर्स में आने के बाद में पेजअप की दबाना है। क्यों? क्योंकि हम जो एंट्री कर रहे थे Sales की वह यहीं पर है, या फिर हम चाहें तो उस एंट्री को डे बुक से भी निकाल सकते हैं। तो हम डे बुक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें दो एंट्रीज दिखाई देगी। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि जो डेट सेलेक्टेड रहेगी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो डेट सेलेक्टेड रहेगी उसी डेट में की गई एंट्रीज आपको यहाँ पर शो होगी, अदरवाइज यहाँ पर एंट्री आपको दिखाई नहीं देगी। अगर आपने एंट्री करी और आपको डेट पता नहीं है तो आप पूरा ईयर की एंट्री एक साथ देख सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर ऑल्टर F2 button दबाना है। जैसे आप F2 button दबाते हैं ऑल्टर के साथ में तो यहाँ पर चेंज पीरियड का ऑप्शन आ जाता है। तो आप सिर्फ आपको यहाँ से एक फ्रॉम डेट मतलब यहाँ पे एक डेट सेलेक्ट करना है यहाँ से तो कहाँ तक के बीच की एंट्रीज आपको देखना है, तो वो डेट आप यहाँ पर डाल के देख सकते हैं। ठीक है, अभी मैं इसे स्किप कर देता हूँ। ओके, गौतम सक्सेना जी की हम एंट्री कर रहे थे तो इसे हम यहाँ पर एंटर कर लेते हैं। तो हमारी जो एंट्रीज है वह यहाँ पर आप देख सकते हैं, Sales Voucher की यह एंट्री से। अभी हम आज समझने वाले हैं dispatch details के बारे में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एंटर करेंगे, एंटर करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं dispatch details वाली विंडो हमारे सामने आ चुकी है और दिखाई दे रहा है। लेकिन इससे पहले आप ये समझ लीजिए कि डिस्पैच डिटेल्स की ज़रूरत हमें कब पड़ती है। ओके, dispatch details की हमें ज़रूरत कब पड़ती है? तो dispatch details की हमें ज़रूरत पड़ती है जब हम कहीं दूर माल पहुंचाते हैं। समझिएगा, हम रहते हैं मध्य प्रदेश के आगर मालवा क्षेत्र में। ओके, अब हमने जो माल बेचा है वह माल हमने राजस्थान के बीकानेर क्षेत्र में बेचा है। फॉर एग्जाम्पल, हमने बीकानेर में माल को बेचा है। तो अब हमें उस माल को मध्य प्रदेश के आगर मालवा से बीकानेर यानी कि राजस्थान के बीकानेर में हमें वो माल को सप्लाई करना है। यदि हम यही माल लोकल में बेचते हैं, आप आगर मालवा के आसपास बेचते हैं, तो हमें वहाँ पर इसकी ज़रूरत नहीं होती। क्यों? क्योंकि हम माल को लोकल में ही बेच रहे हैं, इसीलिए हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन जब हम माल को एक स्थान से दूसरे स्थान और दूर माल बेचेंगे तो हमें dispatch details की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले डिलीवरी नोट नंबर दे रखा है। आखिर डिलीवरी नोट नंबर क्या होता है? देखिए, यदि हम माल को बेचने से पहले डिलीवरी नोट बनाते हैं ताकि हमारा इन्वेंट्री मैनेजमेंट सही से हो, तो इसके लिए हम डिलीवरी नोट का यूज़ करते हैं। यदि आपने इस सेल का डिलीवरी नोट पहले से बनाकर रखा हुआ है तो उस डिलीवरी नोट का नंबर यहाँ पर डालना होगा। तो अभी हम यहाँ पर कोई से भी ऐसे ही नॉर्मल नंबर को टाइप कर देते हैं और एंटर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब भी हमने डिलीवरी नोट बनाया है इसका, तो वह जो डेट है वह यहाँ पर डालना होगा, वही डेट यहाँ पर मेंशन करना होगा जो डेट हमने पहले ली थी। ठीक है, अब एंटर कर लेना है। नेक्स्ट आ जाना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्पैच DOC मतलब documents number, dispatch documents number. आप देखिए इसे थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर क्या होता है कि यदि इस Invoice के साथ में अलग से चालान या कोई डॉक्यूमेंट्स बनाए हो तो उस डॉक्यूमेंट्स का नंबर यहाँ पर देना होगा। देखिए यहाँ पर यदि हम किसी भी प्रकार का अदर डॉक्यूमेंट्स भी बनाते हैं, इसके साथ में कोई चालान बनाते हैं, तो उस चालान के जो नंबर होते हैं वह हमें यहाँ पर टाइप करने होते हैं। यदि नहीं है तो हम Invoice नंबर ही यहाँ पर डाल सकते हैं जो हमने यहाँ पर दे रखे थे। आप देख सकते हैं Sales Invoice नंबर यहाँ पर 1 है, मतलब यहाँ पर हम 1 भी दे सकते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर कोई से भी ऐसे रेंडमली नंबर को टाइप कर देते हैं। उसके बाद में डिस्पैच थ्रू, मतलब आप यह किसके थ्रू डिस्पैच करते हैं, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा। अब आपने माल किसके थ्रू डिस्पैच किया वह बताना होगा, मतलब आपने जो माल है किसके थ्रू डिस्पैच किया। तो जैसे कि बाई कार है ना, ध्यान रखिएगा, जैसे कि by car, by bike, by bus या फिर बाई ट्रेन, आपने किसके थ्रू इसे डिस्पैच किया है वह आपको यहाँ पर दिखाना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ बाय कार। ठीक है, तो मैंने क्या किया, बाय कार के जरिए माल को डिस्पैच किया। नेक्स्ट है डेस्टिनेशंस, मतलब आपने माल को कहाँ पे पहुंचाया। मान लो मैंने पहुंचाया राजस्थान, ओके, तो लेकिन राजस्थान में आपने माल को कहाँ पे पहुंचाया, वो होती डेस्टिनेशंस। तो जिस भी जगह पर आपने माल को पहुंचाया है उस जगह का यहाँ पर आपको नाम लिखना होगा। जैसे कि मैंने पहुंचाया बीकानेर, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ बीकानेर। तो मैंने माल को पहुंचाया बीकानेर, तो यहाँ पर मैं बीकानेर टाइप कर देता हूँ। उसके बाद में एंटर। अब देखिए कुरियर नेम एंड एजेंट। अब देखिए यहाँ पर दो चीजें हमारे सामने हैं। आपने जिस व्यक्ति या कुरियर के थ्रू अपने माल को डिस्पैच किया है वह डालें। तो यहाँ पर आपको ध्यान ही रखना है कि भाई आपने ये जो माल है किसी कुरियर के थ्रू पहुंचाया है या फिर किसी एजेंट के थ्रू पहुंचाया है, तो यहाँ पर उसका नाम आपको यहाँ पर डालना होगा। तो मैं यहाँ पर नाम डाल देता हूँ एजेंट का, जैसे कि मैंने पहुँचाया है राज सोनी, तो मैंने यहाँ पर राज सोनी का नाम टाइप कर दिया है, क्योंकि राज सोनी एक एजेंट है और यहाँ पर हमने इनके थ्रू माल को पहुँचाया है। अगर कुरियर होता तो कुरियर जैसे कि फॉर एग्जांपल आप किसी भी प्रकार की शॉपिंग करते हैं, आप चाहे मीशो से करते हैं, अमेजन से करते हैं, फ्लिपकार्ट से करते हैं, तो जो हमें प्रोडक्ट देने के लिए आता है वही होता है कुरियर। समझिएगा ध्यान से। जैसे कि हमें कभी कभी ब्लू डार्क से आता है, कभी कभी हमें इकॉम से आता है, या फिर कभी कभी हमें फिडिक्स से आता है। तो यहाँ पर हमें जिससे भी वह प्रोडक्ट रिसीव होता है वह एक कुरियर के माध्यम से हमें रिसीव्ड होता है, समझिएगा। तो वह होता है कुरियर। और एजेंट होता है यदि आप किसी व्यक्ति जो इसका ही काम करता है, जैसे कि एक जगह से सामान को दूसरी जगह ले जाने का, ठीक है, तो वह होता है एजेंट। ठीक है, तो आप यहाँ पर उसका भी नाम दे सकते हैं या फिर आप कुरियर हो तो उसका भी नाम यहाँ पर दे सकते हैं, लेकिन आपको यह ध्यान रखना है। उसके बाद में हमें यहाँ पर एंटर कर लेना है।
नेक्स्ट है यहाँ पर bill of lading slash LRRR number. अब देखिए, समझिएगा इसे ध्यान से। बिल ऑफ लेडिंग यह एक कानूनी डॉक्यूमेंट्स हैं जो परिवहन कंपनियां माल भेजने वालों को जारी करती हैं। यह माल के स्वामित्व और परिवहन की पुष्टि करता है, पुष्टि मतलब कंफर्मेशंस करता है, और खरीदारों को माल प्राप्त करने की अनुमति देता है। इसे विक्रेताओं को उनके खरीदारों के बिना पूर्व भुगतान के माल भेजने की सुविधा होती है और भुगतान को बैंकों के माध्यम से सुरक्षित करने में मदद करती है। अब देखिए, समझिएगा, यहाँ पर हम जब भी माल को COD पे भेजते हैं, COD का मतलब होता है कैश एंड डिलीवरी, या फिर अभी शायद वर्तमान में तो जैसे POD चल रहा है, पे ऑन डिलीवरी, है ना, कि तो यहाँ पर यह एक कानूनी डॉक्यूमेंट्स हैं, ओके, और यह होता है बिना भुगतान के डिलीवरी करना, मतलब अपने प्रोडक्ट को किसी दूसरी जगह पहुंचाना, और यह हम जनरेट नहीं करते हैं, ध्यान रखिएगा, यह हम जनरेट नहीं करते हैं, यह जनरेट वह करते हैं जो हमें अनुमति देते हैं इस माल को अपने कस्टमर तक पहुंचाने की। और जब कस्टमर को माल रिसीव हो जाता है तो वह भुगतान कर देता है, और जब भुगतान करता है तो वह जो पेमेंट है सुरक्षित हमारे बैंक अकाउंट में रिसीव हो जाता है। तो यही होती है इसकी प्रोसेस। उसके बाद में यदि उसके जो बिल जो जनरेट हुआ है, है ना, बिल ऑफ लैंडिंग जो जनरेट हुआ है उसका नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा। क्यों? क्योंकि यह बिल एक अलग है Sales का और वह बिल एक अलग है, ठीक है। तो उस बिल के जो नंबर हैं वह हमें यहाँ पर टाइप करने होंगे। तो मैं अभी नॉर्मली यहाँ पर कोई से भी ऐसे नंबर टाइप कर देता हूँ, वो तो फॉर एग्जांपल आपको समझाने के लिए था, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर एंटर कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर एंटर करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट, आपने यह जो बिल जनरेट किया है, कब जनरेट किया है, कब जनरेट हुआ है, तो वह डेट आपको यहाँ पर डालना है। तो मैं यहाँ पर कोई सी भी ऐसी डेट डाल देता हूँ, ओके। नेक्स्ट है मोटर व्हीकल नंबर। आपने यह जो माल पहुँचाया है जिस भी वाहन से पहुँचाया है, फॉर एग्जांपल हमने बाइक कार से पहुँचाया, तो जो कार के नंबर है वह यहाँ पर आपको डालना है। जैसे कि यहाँ पर मैं डाल देता हूँ MP 70, okay MP 70 MA 999 4 4 okay 0 40 कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो वाहन के नंबर होंगे वह आपको टाइप करने होंगे, ठीक है। एंटर, जैसे एंटर करेंगे तो यहाँ पर dispatch details हमारी कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद में नेक्स्ट है party details. अब देखिए party details में कुछ नहीं करना है, बस दो चीज़ों को समझ लो। फॉर सबसे पहले बायर, जैसे कि बिल टू, और यहाँ पे है नेक्स्ट कॉन्साइनी शिफ्ट टू। अब दोनों में डिफरेंस क्या है, बस डिफरेंस समझ लो आप तो। अब डिफरेंस ये है कि बायर्स बिल टू के यहाँ पर उस व्यक्ति या संगठन का नाम आएगा जिसने माल खरीदा है, मतलब जिसके नाम पर बिल बनाया जाता है और इसे माल के भुगतान के लिए उपयोग में लाया जाता है। मतलब बायर्स वह होता है जो माल को खरीदता है। क्या होता है? माल को खरीदता है और बिल उसी के नाम से बनता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गौतम सक्सेना जी है, यहाँ पर गौतम सक्सेना जी ने माल खरीदा है। अब ये कहाँ के है, तो हम यहाँ लिख देते हैं बीकानेर, तो यह बीकानेर के हैं, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर एंटर कर लेते हैं। एंटर करने के बाद में अब एड्रेस की 3 लाइन यहाँ पर होना चाहिए। तो ये तो सिर्फ नॉर्मल आपको समझाने के लिए होता है। जब आप कंप्लीटली वर्क करेंगे किसी स्पेसिफिक कंपनी में तो वहाँ पर आपको पूरा ध्यान इसका रखना होगा, ठीक है। उसके बाद में स्टेट राजस्थान, तो मैं यहाँ पर राजस्थान कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में रेगुलर, और यह जो जीएसटी कोड है यह एमपी के हैं अभी, तो हम यहाँ पर राजस्थान के भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने राजस्थान के कोड यहाँ पर डाल दिए। अब देखिए हम नेक्स्ट पे आ गए हैं। यहाँ पर कॉन्साइनी शिफ्ट टू, इसके बारे में भी आप समझ लीजिए कि यह डिटेल्स किस लिए मांगी जाती है। यहाँ पर उस व्यक्ति या संगठन का नाम आएगा जिसके पास माल को पहुंचाना है। इसे माल पहुंचने वाले स्थान का नामकरण करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। मतलब अब हमें यह माल किस जगह पर पहुंचाना है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि यह माल का जो बायर है यह ओनर है, बायर का नाम जो आ रहा है वो ओनर का नाम यहाँ पर आ रहा है, और ये जो इसकी शॉप का नाम है या फिर इसकी शॉप कहीं दूसरी जगह पर है, तो हमें वह एड्रेस यहाँ पर डालना होगा।
मान लीजिए कि इसका कोई बिजनेस है और उस बिजनेस का कोई मैनेजर है, ठीक है, मैनेजर का नाम है सतीश, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, उस सतीश का नाम यहाँ पर हम डालेंगे, ठीक है, सतीश जी, ओके। मान लो कि यह माल को रिसीव करेगा, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एंटर कर देंगे सतीश जी को लेके। अब सतीश जी कहाँ पर हैं, तो सतीश जी है मान लो बीकानेर, मिलिंग्स नेम यही रखेंगे, एंटर, एड्रेस है बीकानेर, तो यह है इसकी शॉप का एड्रेस है, ठीक है। बीकानेर में कहाँ पर हैं, तो जहाँ पर भी हैं वहाँ पर हम यहाँ पर एड्रेस डाल देंगे। तो हमने यहाँ पर स्पेसिफिक कुछ भी नाम टाइप कर दिया कि यह इसका एड्रेस है, ठीक है, समझिएगा ध्यान से। उसके बाद में हमें एंटर कर लेना है। सेम वो कि वही यहाँ पर भी सेम फिल ऑफ करना है, तो हम यहाँ पर राजस्थान को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने राजस्थान के हिसाब से कोड भी, GSTIN code भी यहाँ पर डाल दिए हैं। उसके बाद में मेरे को यहाँ पर एंटर कर लेना है। एंटर करने के बाद में आप देख सकते हैं place of supply, place of supply automatic ही यहाँ पर हमें दिखाई देगा। प्लेस ऑफ सप्लाई यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन टाइप रेगुलर दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, है ना, ऐसा कुछ। लेकिन यह इसलिए दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि यहाँ पर जो ओनर हैं, बायर्स हैं, गौतम सक्सेना जी, हमने यहाँ पर इनके GST details को फिल कर दिया है, तो यह ऑटोमेटिक यहाँ पर हाइट हो चुका है, मतलब यह समझ चुका है कि यहाँ पर जो बायर्स हैं उसी के GST number यहाँ पर डले हुए हैं। उसके बाद में place of supply Rajasthan, okay. अब यहाँ पर आपको एंटर कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर एंटर करेंगे तो यह डिटेल्स सबमिटेड हो जाएगी। उसके बाद में आपको एंटर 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 करते रहना है और इसके बाद में इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेना है, ठीक है। तो यह एंट्री यहाँ पर एक्सेप्ट हो जाएगी। उसके बाद में हमें वापस इस एंट्री पे आना है। उसके बाद में ऑल्टर पी बटन दबाना है और यहाँ पर आप करेंट प्रिंट पे आकर यहाँ पर देख सकते हैं, है ना। इसका प्रीव्यू हमें देखना है तो हम प्रीव्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो डिटेल्स डाली है वह पूरी डिटेल्स यहाँ पर फिल हो चुकी है। देखते हैं dispatch details और बायर्स डिटेल्स की पूरी की पूरी जानकारी यहाँ पर आ चुकी है। अब देखिए यहाँ पर भी आपको सेम दिखाई देगा। यहाँ पर कॉन्शाइन शिफ्ट टू सतीश जी को हम यहाँ पर माल को डिलीवरी करने वाले हैं और यह जो बिल है यह किसके नाम से बना है, तो गौतम सक्सेना जी के नाम से बना है और यह हमारी कंपनी की डिटेल्स हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपने इस वीडियो से dispatch details and party details के बारे में अच्छे से सीखा होगा। तो मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।